नमस्कार दोस्तों, झारखंड ब्रेकिंग समाचार में आपका स्वागत है। झारखंड की जितनी भी बड़ी खबरें हैं आपके लिए लेकर आ चुका हूं। आपको बता दूं कि दोस्तों झारखंड के जो है किसानों को मिलने वाली है जल्द ही पीएम किसान योजना की चौदहवीं किस्त। उसी के साथ स्कूल का टाइमिंग भी चेंज हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, स्कूलों का टाइम टेबल में भी थोड़ा हुआ है बदलाव। और दोस्तों आपको बता दूं कि कई जगहों पर अब मिलने वाली है बम्पर भर्तियां और दोस्तों आप भी कर सकते हो आवेदन। वहीं दोस्तों डॉक्टर दिवस में सीएम हेमंत सोरेन ने दी स्वास्थ्य कर्मियों को बधाई। और उसी के साथ दोस्तों मौसम विभाग ने बताया कि आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों में झारखंड के कई जिलों में बारिश। तो दोस्तों अगर आप झारखंड के किसी भी जिले में रहते हैं तो एक काम कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नीचे कमेंट करके बताइए कि आप झारखंड के कौन से क्षेत्र में रहते हो। आपको बता दूं कि दोस्तों पीएम किसान योजना की चौदहवीं किस्त बहुत ही जल्द आ सकती है। जी हाँ दोस्तों, पीएम किसान योजना के तहत किसानों के खाते में सालाना छह हजार रुपये ट्रांसफर किए जाते हैं। किसानों को खाते में ये जो है दो दो हजार करके दोस्तों तीन किस्तों में आते हैं। आपको बता दूं चार महीनों में जो है ट्रांसफर की जाती है और तेरहवीं किस्त तो सबको भेज दी गई है। अब चौदहवीं किस्त भी हमें बहुत ही जल्द देखने को मिलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, उम्मीद की जा रही है कि ये जो है हमें जुलाई के पहले हफ्ते में भी देखने को मिल सकती है ज्यादातर सभी जगहों पे। और दोस्तों उम्मीद की जा रही है इसी हफ्ते हमें जो है अंत तक देखने को मिल सकती है कई जगहों पे। वहीं दोस्तों झारखंड के भी किसानों को बहुत ही जल्द मिलेगी। लेकिन अगर आपने केवाईसी नहीं की तो केवाईसी जरूर करा दीजिए। अगर दोस्तों केवाईसी नहीं होगी तो फिर जो है आप इसका लाभ नहीं उठा सकते। उसी के साथ दोस्तों मैं आपको बता दूं कि डॉक्टर दिवस पे सीएम हेमंत सोरेन ने स्वास्थ्य कर्मियों को यहाँ पे बधाई दी है। और दोस्तों हेमंत सोरेन ने जो है मानव सेवा कर रहे स्वस्थ समाज देने वाले सभी डॉक्टर, चिकित्सा कर्मी और अन्य स्वास्थ्य कर्मियों को डॉक्टर दिवस पर अनेक बधाइयां दी। और उन्होंने कहा दोस्तों मानव सेवा कर स्वस्थ समाज देने वाले सभी डॉक्टर, चिकित्सा और दोस्तों स्वास्थ्य कर्मियों को डॉक्टर दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। वहीं दोस्तों अगली न्यूज की बात करूं तो राजधानी रांची में 30 किलो गांजे के साथ दोस्तों युवक गिरफ्तार, लगातार की जा रही है तस्करी। आपको बता दूं पुलिस की कार्रवाई के बाद भी राज्य में जो है गांजा तस्करी लगातार चल रही है। ओडिशा का कोरापुट जिला, झारखंड के और उसी के साथ दोस्तों बिहार, यूपी के कई जिलों में अब जो है गांजा तस्करी एक तरह का केंद्र बन चुका है। और इसी दौरान रांची पुलिस ने कार्रवाई करते हुए तीस किलो गांजे के साथ एक युवक को गिरफ्तार किया है। युवक ओडिशा के सुंदरगढ़ जिले का रहने वाला है। और दोस्तों जानकारी के अनुसार झारखंड के हजारीबाग, धनबाद, रांची, जमशेदपुर और बिहार के भी कई ऐसे शहर हैं जहां पे जो है लगातार यहां पे तस्करी देखने को मिल रही है गांजे की। वहीं अगली न्यूज की बात करूं तो दोस्तों झारखंड में जो है स्कूल टाइमिंग में बहुत ही बड़ा बदलाव, यहाँ पे कई जगहों पे दोस्तों टाइम टेबल बदल दिया गया है। आपको बता दूं दोस्तों गर्मी से निजात मिलने के बाद झारखंड सरकार ने स्कूलों के टाइम टेबल में बदला बदलने का निर्णय किया है। और दोस्तों यहाँ पे बताया कि शनिवार से स्कूलों के जो है कक्षाएं सुबह नौ बजे से दोपहर के तीन बजे तक चलेगी। शिक्षा विभाग के जो है साथ ही स्कूलों में टाइम टेबल को लेकर कुछ आवश्यक निर्देश भी दिए हैं। और दोस्तों दिशा निर्देशों के अनुसार प्रत्येक कार्य दिवस सुबह पौने नौ बजे विद्यालय की लंबी घंटी बजाई जाएगी और प्रातःकालीन प्रार्थना नौ से नौ पंद्रह के बीच में होगी। और वहीं दोस्तों सरकारी स्कूलों में जहां मॉर्निंग शिफ्ट है वहां के लिए भी शिक्षा विभाग ने आवश्यक निर्देश जारी किए गए हैं। मॉर्निंग शिफ्ट की जो है स्थिति शिक्षकों को सुबह पौने सात बजे स्कूल खुलने से पहले पहुंचना होगा। और दोस्तों यहाँ पे जो है सात से सात पंद्रह के बीच में प्रार्थना और इसके बाद जो है सात पच्चीस से आपकी अटेंडेंस लगाई जाएगी। वहीं दोस्तों अगली न्यूज़ की बात करूँ तो टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ के बम्पर भर्ती दो लाख तक मिल सकती है सैलरी। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे सरकारी नौकरी तलाश करने वाले युवाओं के लिए एक अच्छी खबर आ रही है कि दोस्तों पाँच लेटेस्ट सरकारी नौकरियों के जॉब निकले हैं। और दोस्तों एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल में टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ में चार हज़ार बासठ पद की जो है वैकेंसी आई है। सिलेक्ट होने पर दोस्तों अठारह हज़ार रुपये से लेकर दो लाख नौ हज़ार रुपये तक की जो है आपको महीने की सैलरी भी मिल सकती है। झारखंड में दो सौ तीस पद पर कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की वैकेंसी आई है और दोस्तों इस फॉर्म को भरने के बाद जो है आखिरी तारीख आपको अठारह जुलाई बताई जा रही है और सिलेक्ट होने पर सत्तावन हज़ार सात सौ रुपये से लेकर दो लाख अठारह हज़ार तक आपको यहाँ पे सैलरी मिल सकती है। तो दोस्तों अगर आप सरकारी जॉब की तैयारी कर रहे हो तो ये आपके लिए एक सुनहरा अवसर हो सकता है। वहीं दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि सोने के दाम क्या है पूरे ही झारखंड में। तो झारखंड में सोने और चांदी के भाव एक बार फिर से बढ़ोतरी हुई है। आपको बता दूं राजधानी रांची के शराफा बाजार में दस ग्राम जो है चौबीस कैरेट सोने का मूल्य उनसाठ हज़ार दो सौ सत्तर रुपये तय किया गया है, जबकि चांदी की कीमत दोस्तों यहाँ पे बढ़ी है। एक किलो चांदी की कीमत अठहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये देखने को मिल रही है। वहीं दोस्तों यहाँ पे आपको बता दूं चौबीस कैरेट जो है दस की दाम यहाँ पे उनपचास हज़ार साठ रुपये थे कल, लेकिन आज जो है थोड़ा बढ़ा हुआ है। वहीं दोस्तों यहाँ पे जो है बता दूं कि चांदी के भी दाम बढ़े हुए हैं अगर आप पिछले चौबीस घंटों से कंपेयर करोगे। और उसी के साथ दोस्तों petrol price की बात कर लूँ तो जो है आज पेट्रोल सौ रुपये और चौहत्तर पैसे हमें देखने को मिला यहाँ पे राजधानी रांची में। और दोस्तों डीजल के प्राइस में भी जो है आपको थोड़ी बढ़ोतरी देखने को मिली है। वहीं दोस्तों मौसम विभाग ने बताया कि आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों में कई जगह जोरदार बारिश देखने को मिल सकती है। गरज चमक भी काफी जोरदार होगी और झारखंड के कई ऐसे जिले हैं जहां पे आपको भारी बारिश देखने को मिल सकती है। जी हाँ दोस्तों, मौसम विभाग ने कई ऐसी जगह है जहां पे जोरदार बारिश का असर दिया गया है। मैं आपको बता दूं राजधानी रांची समेत दोस्तों यहाँ पे हजारीबाग, धनबाद, देवघर, गिरिडीह और दोस्तों यहाँ पे जो है छतरा, लोहरदगा, उसी के साथ आपको बता दूं कि कई और भी जिले हैं जहाँ पे जोरदार बारिश होगी। आपके यहाँ पे अभी बारिश हो रही है नहीं, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों ये थी सारी न्यूज़। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना।